के साथ हमारा आज का जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है Food Chain. अब हम देखते हैं कि कैसे एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म उससे फ़ायदा ले रहा है और कैसे कंजम्पशन और ये जो कंज्यूमर प्रोड्यूसर का रिलेशन है वो कैसे है, ठीक है। वो आपको बेस्ट Food Chain के थ्रू पता चलता है, ठीक है। अब Food Chain होती क्या है? अब Food Chain comprises of a sequence of consumption through which energy and nutrients are taken in and used up. इसका मतलब ये है Food Chain वो सीक्वेंस है, आपके पास ये एक सीक्वेंस होता है जिसमें क्या है कि फूड कैसे कंज्यूम हो रही है उसको देखा जाता है, कैसे एनर्जी और न्यूट्रिएंट्स एक बंदा ले रहा है और उससे आगे दूसरा ले रहा है, ठीक है। सिंपली हम कह सकते हैं a food chain is defined as the process of, हम सिंपल सी इसकी डेफिनेशन ये कर रख सकते हैं कि वो वाला प्रोसेस जिसमें प्रोसेस ऑफ ईटिंग, खाने वाला प्रोसेस, एंड बीइंग ईटन, और जिसने खाया आगे से वो भी खाया गया, ठीक है। ईटिंग खाने का और फिर खुद भी वो बंदा खाया गया, इस प्रोसेस को आप Food Chain कहते हैं। एग्जाम्पल उन्होंने आपके पास टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम के अंदर Food Chain की दी है, जैसे कि वो कहते हैं आपके पास ग्रास जो है, घास को ग्रास हूपर खाता है, ग्रास हूपर को रैट, रैट को स्नैक, स्नैक के बाद ईगल, ठीक है। इसी तरह अगर वो बात करें मेरीन इकोसिस्टम के अंदर, एलजी, एलजी को जू प्लैंकटन्स खाएंगे, स्मॉल फिशेस को large fishes and then whale, ठीक है। कहते हैं all food chain being from, सारी की सारी Food Chain हम देखें तो वो प्रोड्यूसर से ही कंज्यूमर की तरफ जा रही होती है, ठीक है। तो आपके पास ये जो लेवल है, first level, second level, third level, fourth level, fifth level, इनको आप ट्रॉफिक लेवल बोलते हो, ठीक है। जैसे कि प्रोड्यूसर वाला जो ट्रॉफिक लेवल है वो फर्स्ट है, उसके बाद आपके पास कंज्यूमर वाला जो होगा वो सेकंड है, और इस तरह आगे जाते जाएं तो third trophic level, fourth trophic level, इस तरीके से ये आपके पास ट्रॉफिक लेवल होते हैं। कुछ Food Chain की एग्जांपल्स इन्होंने आपके पास आपके बुक के अंदर फिगर्स के थ्रू भी शो की हैं, ठीक है। जैसे कि आप देखें, पहली है कॉर्न, कॉर्न को रैट खा रहा है, रैट को आगे से आउल खा रहा है। इसी तरह कैरेट को रैबिट्स खाते हैं, रैबिट को फॉक्स एंड then lion. इसी तरह आपके पास ग्रास, ग्रास ऊपर, फ्रॉग, पाइथन और ईगल, सारों में आपके पास स्टार्ट जो है वो प्रोड्यूसर से ही हो रहा है, और आपको पता है प्रोड्यूसर आपके पास हमारे पास प्लांट्स होते हैं, ठीक है। इसके साथ ही नेक्स्ट आपके पास फूड वेब आ जाती है, ठीक है। Food Chain तो सिंपल ईटिंग और बीइंग ईटिंग का प्रोसेस था ना, फूड वेब का मतलब है खुराक का जाला, ठीक है। अब इसमें क्या है, बेसिकली जो हमारे इकोसिस्टम के अंदर होती है वो फूड वेब होती है, ठीक है। Food Chain तो सिंपल है ना, एक ऑर्गेनिज्म ज़रूरी नहीं है सिर्फ एक ही ऑर्गेनिज्म को खा रहा है।
एक को खाने वाले दो तीन और हो सकते हैं, उन दो तीन को खाने वाले दो तीन और हो सकते हैं। सो ये कॉम्प्लेक्स सिस्टम है, ठीक है, एक वेब सा बना हुआ है हमारे पास। कहते हैं the feeding relationship in a community can not be represented by simple food chain. Simple food chain के थ्रू हम अपनी कम्युनिटी के अंदर खाने का जो रिलेशनशिप है वो हम रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, बिकॉज कहते हैं वजह उसकी ये एक a single consumer eat more than one producer, ठीक है, एक सिंगल जो कंज्यूमर है वो ज़रूरी नहीं है सिर्फ एक प्रोड्यूसर को खा रहा है, and is eaten by more than one consumer, जबकि ये जो कंज्यूमर है इसको ज़रूरी नहीं है सिर्फ एक ही कंज्यूमर जो है वही खाएगा, बल्कि क्या पता दो तीन और खाने वाले भी हों। इस वजह से कहते हैं thus many simple food chain, इससे कहते हैं कि सिंपल जो Food Chain है वो एक दूसरे के साथ लिंक होके फूड वेब बनाती हैं। A food web is a graphical description of the food, uh, feeding relationship among the organism in an ecological community. ठीक है, अब आपको डायग्राम से बेस्ट समझ आ जाएगी इस टॉपिक की। देखें आपके पास ये दो प्रोड्यूसर्स हैं, एलजी और वाटर वीड। ठीक है, एलजी को प्रॉन भी खाता है, क्रैब भी खाता है, इसके साथ साथ फ्लाई भी खाता है, इसके साथ साथ स्लग्स वगैरह जो हैं वो भी खा रहे हैं। ठीक है, ये एक सिस्टम उन्होंने बताया है। अब आगे से आगे फर्दर आप इस, इसको देखें, इस प्रॉन को खाने वाला ट्राउट भी है, आगे से ट्राउट को किंगफिशर भी खाते हैं। किंगफिशर सिर्फ ट्राउट को ही नहीं खा रहा, किंगफिशर क्रैब्स को भी खा रहा है, ठीक है, कार्प को भी खा रहा है। इसके साथ अगर दूसरा, दूसरे उसमें देखें, ये आपके पास फ्लाई है जो कि वाटर वीड को खाती है, ये आगे से इसको खाने वाले ड्रैगन फ्लाई भी हैं और इनको आगे से फ्रॉग खाती है। फ्रॉग डायरेक्ट फ्लाई को भी खा सकती है। ठीक है, इसके साथ जो आपके पास फोर्थ है स्लग्स वगैरह जो हैं, इनको खाने वाले टर्टल्स हैं, टर्टल्स को आगे से फर्दर खाने वाले स्नेक्स हैं। ठीक है, या हम ये कह सकते हैं स्नेक फ्रॉग को भी खा रहा है और साथ में किंगफिशर को भी खा रहा है। सो ये आपके पास एक कनेक्टेड वेब सा बना हुआ है, लिंकेज है डिफरेंट Food Chains का। तो आपको डिफरेंट Food Chain के लिंकेज को हम जो है वो फूड वेब बोलते हैं। ठीक है, इसके साथ ही नेक्स्ट ये जो आपके पास जो टॉपिक है इसको भी देख लेते हैं। इसमें वो आपको क्या कह रहे हैं, energy relation between different trophic level. अब एनर्जी का क्या, डिफरेंट ट्रॉफिक लेवल के अंदर एनर्जी का क्या रिलेशनशिप है। The trophic level in an ecosystem can be represented by number. Producer का जो नंबर है वो फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल है, उसके बाद आपके पास हर्बीवोर्स हैं या जिनको आप प्राइमरी कहते हो, सेकंड कार्निवोर, सेकेंडरी कंज्यूमर, जी अप टू सो ऑन। ठीक है, इस तरह लेवल है, first level, second level, third level.
जब कहते हैं when producer capture energy sunlight they convert small percentage of it into biomass while the rest और rest is used at is at its metabolic processes and also lost. ठीक है, अब सिंपल सी बात है, प्रोड्यूसर सनलाइट लेते हैं, उनकी थोड़ी सी अमाउंट वो खुद अपने लिए यूटिलाइज करते हैं, बाकी वो लॉस्ट हो जाती है, वो जो अपने मेटाबॉलिक प्रोसेस के लिए यूज़ करते हैं। देयरफॉर इस वजह से कहते हैं at each level the amount of energy reduce during the transfer to the next level. इस बात को वो एक्सप्लेन इसलिए कर रहे हैं कि जब एक लेवल से दूसरे लेवल की तरफ आप जाते हो तो एनर्जी साथ में क्या होती है, रिड्यूस होती जाती है। ठीक है, in generally only ten percent of the energy consumed by one level is available to the next. कहते हैं सिर्फ दस परसेंट एक लेवल से दूसरे लेवल को सिर्फ और सिर्फ प्रोवाइड होती है। For example if rabbit consume thousand kilo calories of plant energy, अगर रैबिट ने प्लांट को खाया, ठीक है, और उसने थाउजेंड किलो कैलोरीज ली, they might only be able to form hundred kilo calorie of new rabbit. अब उसने आगे से फर्दर उस हज़ार में से सिर्फ सौ को यूज़ करके नए रैबिट के जो नए टिश्यूज़ हैं उनको बनाने के लिए हंड्रेड यूज़ की। सो द फॉक्स कंज्यूम, इसी तरह अगर फॉक्स की बात करें वो ten kilo calories of rabbit biomass. अब आगे से वो रैबिट के ऊपर जो रैबिट को खाने वाले फॉक्स हैं, ठीक है, अब फॉक्स को फर्दर कितनी मिलेगी, टेन किलो कैलोरीज सिर्फ मिलेगी और कन्वर्ट कर देगी इसको ten kilo calories into new fox. और वो जो दस उसने ली, उसने न्यू अपने जो फॉक्स की अपनी नीड है वो अपनी नीड को पूरा करने के लिए उसने यूज़ किया। ठीक है, तो ये आपके पास एनर्जी का लेवल था। आपके साथ इसी के साथ आपके पास फर्दर ये दो भी टॉपिक हम देख लेते हैं, pyramid of biomass and pyramid of number. Pyramid क्या होता है आपके पास, जो आपके पास इस टाइप की शेप होती है उसको पायरामिड कहते हैं। ठीक है, अब पहले हम बायोमास देखते हैं क्या है। The pyramid of biomass represent the amount of biomass, total amount of living and organic matter of the organism in each trophic level. कहते हैं ये आपके पास पैरामिड सा बना हुआ होता है ताकि ये नंबर को रिप्रेजेंट कर सके कि को, कित, कौन से लेवल के अंदर कितनी अमाउंट ऑर्गेनिज्म की मौजूद है। Because biomass is lost in a transfer, जैसे जैसे ऊपर की तरफ जा रहा है ये कम होता जा रहा है, ठीक है, ऊपर की तरफ ये तंग होता जा रहा है। वजह ये है कि साथ साथ वो चीज़ ऊपर की तरफ जा रही है तो उसका नंबर भी कम हो रहा है, बायोमास भी और नंबर दोनों इसी हिसाब से शो होंगे। ठीक है, we would accept the higher trophic level would have less total biomass than those below. सबसे नीचे वाले जो होते हैं वो प्रोड्यूसर होते हैं। ठीक है, अब देखें आपके पास इस डायग्राम में प्रोड्यूसर ये सबसे नीचे को शो कर रहे हैं, उसके बाद प्राइमरी कंज्यूमर की अमाउंट, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर की और टॉप पे टर्शरी। जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ जा रहे हैं आपके पास जो उसका मैस है ठीक है, ऑक्यूपाई करने की स्पेस को कहते हैं ना, वो कम होता जा रहा है, ठीक है। प्लांट्स ज़्यादा एरिया ऑक्यूपाई कर रहे हैं as compare to other organism. इसके साथ नंबर भी हम देखें तो नंबर का भी सीक्वेंस उसी तरह से है, इसको आप खुद पढ़ लीजिएगा, मैं डायग्राम से आपको बता देती हूँ। देखें ये आपके पास पिरामिड बना हुआ है, प्रोड्यूसर जो कि पौधे हैं उनकी अगर अमाउंट ये है, नंबर ये है, उसके उसके ऊपर प्राइमरी कंज्यूमर आंट्स वगैरह की तादाद उसके मुकाबले में कम है। अब आंट्स को खाने वाले जो लिजर्ड्स वगैरह हैं वो उनकी अमाउंट और कम है। सो, इस पिरामिड का मतलब ये होता है कि आपके पास बेस पे चीज़ें ज़्यादा होती हैं, जैसे जैसे ऊपर की तरफ हम जाते हैं तो आपके पास चाहे वो मैस है या वो आपके पास नंबर है वो कम होता है, ठीक है।